जी अस्सलाम वालेकुम, welcome To Pakistan stocknetic। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और अच्छा जो है वो वीकेंड आपका गुजरा होगा। <clears throat> वीडियो के आगाज़ में एक बात कहनी थी कि जैसा कि आपको पता है कि यहाँ यूके के अंदर जो है वो मुसलसल लॉकडाउन चल रहा है, तो बच्चे वगैरह सारे घर पे ही होते हैं, पीछे से कोई आवाज़ें वगैरह आ जाए तो उसको माइंड ना कीजिएगा, क्योंकि एडिटिंग भी अगर करें, अब फ़िलहाल तो मैं एडिटिंग नहीं कर रहा, जैसी वीडियो होती है वैसी ही अपलोड हो जाती है। तो अगर एडिटिंग भी करें तो फिर भी वो, वो कुछ बातें ऐसी होती हैं जो कि एडिट नहीं करने वाली होती हैं, लेकिन वो पीछे से बच्चे की आवाज़ भी आ जाती है, तो चूँकि बच्चे भी घर पे ही हैं तो ज़रा माइंड ना कीजिएगा। चलते हैं जी वीडियो की तरफ। आ, <clears throat> आज मार्केट ने जो है वो पोजीशन क्या दिखाई, मार्केट ने कुछ पॉइंट्स जो है वो आज हमसे वापस ले लिए, तो चलें कोई बात नहीं, ऐसा चलता रहेगा सिलसिला। आ, आज जो है वो मार्केट ने 140 पॉइंट तकरीबन जो है वो वापस लिए हैं, तो डजेंट मैटर, इसमें कोई इतना परेशानी वाली बात नहीं है। वॉल्यूम अच्छा था और मुझे तो एक वक्त में ऐसा लग रहा था कि शायद मार्केट जो है वो पॉजिटिव में ही बंद हो, आ, लेकिन चूंकि मार्केट एक ऐसी हाई हाई जो है वो लेवल पे पहुंच चुकी है कि इसमें से दो दो सौ पॉइंट बल्कि पाँच सौ भी अगर निकल जाए किसी दिन तो परेशानी वाली बात नहीं है। आ, मार्केट ठीक पर परफॉर्म कर रही है। आ, सर्किट ब्रेकर की तरफ चलें, आज भी जो है वो इंशाल्लाह जो है वो आ, कोई एक चार्ट डिस्कस करेंगे और उसके साथ कुछ अनाउंसमेंट से एक तो मेरी नज़र में आई थी, उसका भी इंशाल्लाह जिक्र करेंगे। अच्छा जी, आ, अपर कैप की अगर बात करें तो वाजिवा, बल्कि वो क्या कहते हैं वाजिवा, आज सुजुकी हो गया जी अपर कैप, लोगों ने खरीदा होगा कुछ ने, बताइएगा यार अगर किसी ने खरीदा तो, वैसे बताते नहीं हैं आप। <laughs> चलें कोई बात नहीं। आ, आ, दो और बस मेरी नज़र से अगर आप देखेंगे तो मुझे तो हाँ ये बड़ी कंपनी है एक, कि आज जो है वो सिर्फ तीन कंपनियां जो हैं वो अपर कैप हैं। और अगर हम लोअर कैप की बात करें तो लोअर कैप में आ, ये राइट है, राइट के अब लोअर कैप होने का या अपर कैप होने का फिलहाल कोई इतना इशू नहीं है। आ, तो मेरी नज़र में फ़िलहाल आज कंपनी जो है वो कोई आ, लोअर कैप नहीं है। देखिए हर बंदे का अपना एक सोचने का और देखने का अंदाज़ होता है, ये मेरी एक अपनी राय है और मैं उसी के मुताबिक जो है वो वीडियो बनाता हूँ, उसी चीज़ को देखता हूँ, या आप दोस्त अहबाब जो कोई बात पूछते हैं उसको मैं इसमें शामिल कर लेता हूँ। तो चलते हैं जी आगे और समरी की तरफ देखते हैं कि क्या पोजीशन रही आज। आज मामलात जो है वो कुछ थोड़े से लाल लाल ही लग रहे हैं।
आज जो है जी एक सौ सतासठ मुस्बत में दो सौ मनफी में गैप है आज बड़ा, लेकिन परेशानी वाली बात नहीं है। देखिए जिनके पास अच्छे लेवल्स पर होल्डिंग है आ, उनको उनको बिल्कुल डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसलिए मैं अक्सर ये कहता हूँ कि देखिए जो जो शेयर इस वक्त हाइप क्रिएट कर चुके हैं उनमें घुसने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो गाड़ियाँ चल चुकी हैं और सौ की स्पीड पर हैं उनमें बैठने की कोशिश ना करें। उसकी एक मैं भी आपने देखा होगा कि मैं कोई ऐसा शेयर डिस्कस नहीं करता जो मेरे पास हो आ, या मेरी को लेने की उसकी नीयत हो। उसकी रीज़न भी उसके पीछे भी यही एक आ, बात जो है वो कारफरमा होती है। ऑटोमोबाइल असेंबलर की अगर बात करें तो इसमें हमने बात की थी दो तीन दिन पहले, दो शेयर्स की बात हुई थी, साजगार की और पाक सुजुकी की। तो दोनों ने माशाल्लाह अच्छा परफॉर्म किया है। आ, मैं तो कम अज़ कम अपनी मेहनत से जो है वो आ, थोड़ा मुतमिन हूँ। तो आप लोग भी ज़रा कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को भी कुछ फ़ायदा हुआ है या नहीं। तो बहरहाल अभी फ़िलहाल कोई और कंपनी जो है वो ऑटोमोबाइल सेक्टर में असेंबलर की बात कर रहा हूँ, उसमें मुझे आ, कोई नज़र नहीं आई। एक कंपनी है मेरी नज़र में, अगर वो कुछ अच्छे लेवल पे आएगी तो इंशाल्लाह उसके उसके बारे में भी बात करेंगे। ये पाक सुजुकी का और साजगार इंजीनियरिंग का हम लोग चार्ट ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। देखिए ये जो चार्ट्स वगैरह हम डिस्कस कर रहे हैं ना, ये ऐसा नहीं है कि बस आज कर लिए तो अब अगला एक साल यही चलेंगे। ये ये वक्त के साथ साथ हर लम्हा बदलती हुई सूरत हाल है। तो इंशाल्लाह जैसे ही दोबारा फिर इनकी बारी आएगी मैं दोबारा फिर इनके चार्ट्स जो है वो डिस्कस करूंगा। ऑटोमोबाइल पार्ट्स की बात करें तो उसमें काफ़ी सारे दोस्त जो हैं वो पैंथर के बारे में पूछ रहे हैं। देखिए पैंथर के हवाले से बात ये है कि देखिए शुरू में भी मुझसे कुछ दोस्तों ने पूछा था। अब देखिए मुझे नहीं पता होता कि जो दोस्त अब आप मुझसे पूछ रहे हैं आ, उनके पोर्टफोलियो की क्या पोजीशन है और वो कितना इन्वेस्ट करना चाहते हैं कितना नहीं इन्वेस्ट करना चाहते। तो इसलिए मैं बड़ा ना मुख्तात हो के आगे से रिप्लाई करता हूँ। अगर आप थोड़ा तफसील के साथ या प्राइवेटली मैसेज में अगर आप मुझे बता दें कि जी हमारी ये पोजीशन है और हम ये करना चाह रहे हैं, तो फिर उस हवाले से आपको जो है वो को मशवरा दिया जा सकता है। अगर इन जनरल आप पूछते हैं तो मैं इन जनरल बता देता हूं, क्योंकि मैं तो यही समझता हूं कि मेरे जैसे आप भी छोटे इन्वेस्टर हैं। तो इसलिए फिर बाद में एक दो दोस्तों ने कहा कि जी हमने पूछा था आपने सही बताया नहीं। तो उसमें ये चीज़ होती है कि आप, मैं अक्सर कहता हूं कि सवाल पूरा लिखेंगे या अगर वो आपको नहीं कमेंट्स में लिखना चाहते तो आप मैसेज कर दें, व्हाट्सएप पे बात कर लें। तो जब आप तफसील बयान करेंगे तो फिर जवाब भी तफसीली मिलेगा।
लोड्स का राइट जो है वो नीचे जा रहा है, इसको जाने दे थोड़ा सा और फिर इंशाल्लाह देखेंगे। उसके बाद अभी इसमें और कोई चीज़ नहीं है। आ, केबल्स के अंदर बात करें तो आपको याद होगा कि हमने वेव्स को डिस्कस किया था और मैंने इसको मैंने ये कहा था कि अगर ये साढ़े सत साढ़े अट्ठाईस तक जाएगा तो मैं इसको खरीदूंगा। तो खैर तो ये से तो साढ़े अट्ठाईस से भी नीचे चला गया था, तो मैंने बहरहाल इसको और ख़रीदा। आज मुझे मिल गया था ट्वेंटी सेवन सेवेंटी फाइव पे। हाँ, ये वेव्स की बात कर रहा हूँ मैं, ये मुझे ट्वेंटी सेवन सेवेंटी फाइव पे मिल गया था, मैंने फिर थोड़ा और ख़रीद लिया। तो इसके बारे में एक न्यूज़ भी है, वो भी इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा आज जो है इसका जो टेक्निकल चार्ट है उसको भी डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये भी अच्छा परफॉर्म करेगा। अभी भी फ़िलहाल ठीक है। जिन दोस्तों ने साढ़े अट्ठाईस पर आ, मैंने बहरहाल साढ़े अट्ठाईस पर पहले इसकी बाइंग की हुई थी, अगर मैं आज भी सेल कर दूं तो नॉट अ बैड प्राइस। आगे चलते हैं जी सीमेंट सेक्टर की। देखिए हर सेक्टर में से हमेशा कोई एक एक या दो दो कंपनी ही चूज करनी चाहिए और जो समझ में आए। अगर ना समझ में आए तो ना सही, ऐसी मार्केट कौन सा ख़त्म होने लगी है। ये तो वो ये तो मार्केट तो वो है कि जिसमें रोज़ मेला लगता है, तो इसलिए ये परेशान होने की ज़रूरत नहीं होती कि कोई अपॉर्चुनिटी निकल गई है या वो दोबारा नहीं आएगी। यहाँ रोज़ अपॉर्चुनिटीज़ बनती हैं, बस देखने वाली आंख चाहिए। आ, सीमेंट सेक्टर की बात करें यार, To बी ऑनेस्ट ईमानदारी की बात यह है कि मुझे कोई ख़ास टाइम नहीं लगा, तो मैं कोई नई कंपनियां ढूंढ नहीं सका। डीजी खान के बारे में बात हो चुकी है, इसका जो था वो मैंने चार्ट जो था वो डिस्कस कर दिया था, तो बाकी जिन्होंने ख़रीदा वो जाने, मेरे पास नहीं है। देखिए चार्ट डिस्कस करने का या न्यूज़ डिस्कस करने का ये कतन मतलब नहीं होता कि मैं किसी कंपनी के बारे में कोई राय कायम कर रहा हूँ। मैं हमेशा ये एक डिस्क्लेमर जारी करता हूँ और आज फिर मैं ये कह रहा हूँ कि यहाँ पर मेरी वीडियो के अंदर कोई बाइंग या सेलिंग की कॉल मैं नहीं देता। आ, कुछ दोस्त जो हैं उनको थोड़ा सा आ, इस हवाले से था, तो मैं ये कंफ्यूजन दूर कर दूं कि ये मेरी वीडियो के अंदर कोई बाइंग या सेलिंग की कॉल नहीं होती। मैं सिर्फ <clears throat> कुछ अपना एक्सपीरियंस थोड़ा बहुत जो है वो शेयर करने की कोशिश करता हूं दोस्तों के साथ। आ, आगे चलें जी, सीमेंट में कोई नहीं है यार फिलहाल। केमिकल सेक्टर में बात करें और केमिकल में भी अभी केमिकल में आपको पता है कि यही मैंने बात की हुई है डेस्कॉन की, तो इसका डिस्कस कर लिया था हमने कुछ अर्सा पहले, कुछ लास्ट वीक की बात है। तो डेस्कॉन के बारे में चूंकि बात हो चुकी है और बाकी कोई कंपनी अभी तक मेरे आ, समझ लें कि कैलकुलेशंस में नहीं आई। अगर कोई आएगी या मैं ख़रीदूंगा तो या कुछ सोचूंगा किसी के बारे में तो मैं आपको बताऊंगा। वैसे ये जो डेस्कॉन ऑक्सीकैम है ये मेरे पास नहीं है अब, मुझे थोड़ी सी ज़रूरत थी तो मैंने सेल कर दी थी, लेकिन ये ठीक है, इसका लेवल बेचने वाला नहीं है। आगे चलें जी, आ, बैंक्स के हवाले से बात करें तो बैंक सारे लालो लाल हैं। मैं इंशाल्लाह आज देखने की कोशिश करूंगा तो अगले कोई एक दो दिन में इसको निकाल लेंगे, कोई एक दो बैंक्स निकलेंगे इंशाल्लाह। मुझे एक दो अच्छे लग रहे हैं बैंक्स, आ, लेकिन वो जब तक मैं उनका कोई चार्ट नहीं देख लूंगा तब तक उसके बारे में बात नहीं की जा सकती। आ, आगे चलें जी, इंजीनियरिंग सेक्टर में, इंजीनियरिंग सेक्टर में यार ये कुछ लोगों ने, कुछ दोस्तों ने आयशा स्टील के बारे में पूछा था। आ, ये अपने हाई पे खड़ा है, तो बेहतर यही है कि अभी इससे गुरेज किया जाए। मैं इससे गुरेज कर रहा हूं जी। आगे चलें जी, बाकी ना मैं किसी से कह रहा हूं कि खरीदे, ना मैं किसी से कह रहा हूं कि ना खरीदे, आ, क्योंकि जो प्राइवेटली दोस्त पूछते हैं उनको प्राइवेटली जवाब दिया जाता है, लेकिन यहाँ पब्लिकली जो है वो मैं किसी चीज़ का नहीं कहता कि वो ख़रीदे या ना ख़रीदे। ये सिर्फ मैं एक राय का इजहार करता हूँ, तो उससे आप लोग अपना मतलब निकाल लें जो भी आप समझते हैं। आ, बाकी स्टील में भी फिलहाल सीमेंट और स्टील तो ये दोनों साथ साथ चलते हैं, तो इनमें से निकाल इंशाल्लाह निकालेंगे, दो दो कंपनियां निकालेंगे इंशाल्लाह आने वाले दिनों में। फर्टिलाइज़र सेक्टर में भी फ़िलहाल कुछ नहीं है। फूड की अगर बात करें तो इसका मैं इंतज़ार कर रहा हूँ अल शहीर के ये राइट का, कि ये ज़रा पाँच से नीचे आए तो फिर इसको देखते हैं। तो अभी तक तो खैर इसका राइट नीचे नहीं आया, तो आएगा तो ठीक है, नहीं आएगा तो आ, मैं नहीं खरीदूंगा। आ, उसके बाद है जी आ, नेशनल फूड जो है ये नीचे जा रहा है, इसको थोड़ा थोड़ा करके ख़रीदा जा सकता है। आ, मैंने मेरी नीयत है इसको ख़रीदने की, ये 230 से नीचे अगर जाता है तो इसको ख़रीदा जा सकता है। आ, मैं इंशाल्लाह देखूंगा, लेकिन ये हज़ारों में ख़रीदने का मैं नहीं ख़रीदूंगा, मैं सौ सौ दो दो सौ करके ख़रीदूंगा, क्योंकि शायद ये थोड़ा सा और नीचे चला जाए। लेकिन शेयर अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है।
यार ये मिचल्स के बारे में मैंने देखा था आ, लेकिन मैं पूरी तरह नहीं देख सका इसका चार्ट। मिचल्स के हालात चूँकि शेयर बड़ा है और इसकी अर्निंग कुछ इतनी अच्छी नहीं आई जिसकी वजह से इसके इतने बुरे हालात हुए हैं। आ, अभी बहरहाल जितनी मंदी इसकी चल रही थी वो थोड़ी सी स्टॉप तो हुई है, लेकिन मजीद अगले एक दो एक दो सेशन देखना पड़ेगा कि इसकी क्या पोजीशन चलती है, फिर इसके बारे में कोई राय कायम की जा सकती है। अभी मिचल्स के बारे में मेरी जो है वो कोई राय नहीं है। आगे चलें जी। आ, हम्म, ग्लास और सिरामिक्स बीजीएल में बहुत सारे दोस्तों का मुझे जो है वो रिप्लाई आया, आप लोगों ने तो अच्छे अच्छे रेट पे बेच लिया यार, मैं रह गया उस दिन। <laughs> तो कोई बात नहीं, मैंने भी बहरहाल आज इसको इस इस पे बेचा है यार। आप लोगों ने तो चालीस आठ चालीस पे, किसी ने पच्चीस पे, किसी ने पैंतीस पे बेचा, किसी ने पंद्रह पे बेचा, तो मेरे हाथ में ये आठ दस ही आया। चलो कोई बात नहीं। <coughs> आगे चलते हैं जी। आ, फिर इंशाल्लाह जब अच्छी अच्छी प्राइस पे आएगा तो फिर बात करेंगे। इंश्योरेंस में इन्वेस्टमेंट्स बैंक से हैं, <coughs> माफ़ कीजिएगा। एस्कॉट की मैं दो तीन दिन से इसके ऊपर मेरी नज़र है, अगर ये दस से नीचे आता है तो फिर इसकी इंशाल्लाह इसको देखा जा सकता है, दस से ऊपर नहीं। और उसके बाद हम्म, आ, नहीं कुछ नहीं। देखिए बात यह है कि थोड़ा मुहतात चलने की ज़रूरत है, तो मैं बहुत ही मुहतात चलने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर भी कभी कभी दिल करता है कि यार बाय कर लें, लाल हुआ हुआ है, लेकिन लाल होने का मतलब ये नहीं है कि उसको बाय कर लिया जाए। आ, ये इंशाल्लाह पीपीएल का मैं एक दो दिन में जो है वो चार्ट डिस्कस करूंगा, आ, लेकिन आज भी मैंने इसको 200 खरीदा है। मैंने आपसे पहले दिन कहा था जब ये 94 पे था या 95 पे था कि जी मैं इस, इसको सौ सौ दो दो सौ शेयर करके खरीद रहा हूँ, और आज भी मैंने इसके 200 शेयर खरीदे हैं। आगे आप लोग खुद समझदार हैं, क्योंकि हर बंदे ने अपना डिसीजन अपने लिहाज से करना होता है कि उसका टारगेट क्या है, वो किस लिहाज से करता है। मैंने जो बाइंग की है वो मैं सिर्फ आपके साथ शेयर करता हूं, मैं किसी से नहीं कहता कि वो बाय करे, मैं किसी से नहीं कहता कि वो सेल करे। इवन कि मैं अगर चार्ट का चार्ट भी डिस्कस करूं तो उसमें भी मैं बाइंग या सेलिंग को रिकमेंड नहीं करता। उसकी वजह यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह कोई एक अंदाजे के मुताबिक डेली का एक हज़ार व्यू होता है मेरी वीडियो का। तो एक हज़ार का मतलब यह है कि वो एक हज़ार इंसान बंदे नहीं देखते, वो एक हज़ार ख़ानदान देखते हैं। तो किसी को फ़ायदा या ना हो या ना हो, लेकिन अगर किसी एक को भी नुकसान हो गया आ, तो वो मामला ख़राब हो जाएगा। इसलिए मैं कोई बाइंग या सेलिंग की कॉल नहीं देता, मैं सिर्फ ये बताता हूँ कि भाई ये मैंने ख़रीदा और मैं इस तरह से ख़रीद रहा हूँ। आगे आप लोग अपना डिसीजन खुद करें।
ऑयल एंड गैस में देखें तो अब देखें कि मैंने आज hascol ख़रीदा है और मेरा ख्याल है काफ़ी अच्छी तादाद में ख़रीदा मैंने। अब ये मेरी एक अपनी राय है इसके बारे में, लोगों की अपनी राय है, तो इसलिए आ, मैंने ये ख़रीदा है आज, थोड़ा सा 200 शेयर इसके और ख़रीदे हैं मैंने आ, शेल के राइट के। आगे चलें, एस एन जी पी जो है ये मेरे पास पुरानी बाइंग पड़ी हुई है और उसी को ही मैं इंशाल्लाह कैरी ऑन करूँगा। आ, ये इसने जहाँ तक जाना था बस ये चला गया है, बस ये ऊपर नीचे देखें चालीस पैंतालीस रुपए का शेयर है, इसके अंदर या एक रुपया ऊपर या एक रुपया नीचे हो जाए तो इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो अपनी जगह पे ये खड़ा है, अब ये यहीं से इंशाल्लाह वापस जाएगा। मैरियट की बात हुई थी, मैरियट पैकेजेस ये रिवर्स कर गया है इंशाल्लाह और मुझे उम्मीद है कि करेगा। अगर ये थोड़ा सा नीचे भी चला जाता है तो मैं इसको ख़रीदने की कोशिश करूंगा, अगर मुझे आ, को पंद्रह के करीब अगर ये मिल गया तो। पिछले वीक भी मैंने कोशिश की थी लेकिन मुझे नहीं मिला था, तो आगे देखेंगे इंशाल्लाह कि क्या करता है ये। उसके बाद फार्मास्यूटिकल में फ़िरोज़ की बात हुई थी और मैंने कहा था कि यार फ़िरोज़ अच्छे लेवल पे आया हुआ है, तो मैंने तो नहीं, मैंने उस दिन भी ये जिक्र किया था कि मेरे मैं नहीं इसको ख़रीद रहा, लेकिन ये इसका लेवल अच्छा है। लेकिन अगर इसमें कुछ चार पाँच रुपये और ऐड हो जाते हैं तो फिर इसका लेवल निकल जाएगा। आ, फिर मैं इसको वीडियो के अंदर भी शायद डिस्कस ना करूं। उसके बाद पावर जनरेशन है। हम्म, पावर जनरेशन देखिए इसमें से एक कंपनी आज गायब है, अरशद एनर्जी, और मेरा ख्याल है कि जुम्मे वाले दिन शायद इसको अपर कैप लगा हुआ था और मैंने बाकायदा उसके बारे में एक बात कही थी कि वो डिफ़ॉल्टर सेक्शन में है, वो ज़रा ध्यान से करिएगा। तो उम्मीद है कि किसी ने रिस्क नहीं लिया होगा। ये वक्त रिस्क लेने का नहीं है, आ, सोच समझ कर डिसीजन करने का है। आ, आगे चलें, आ, इसमें भी फ़िलहाल कोई मेरी नज़र में नहीं है। आ, रिफाइनरियाँ अच्छा परफॉर्म कर रही हैं, बाइको ने भी आज अच्छा परफॉर्म किया। बाइको के बारे में मैं डेली एक बात कह रहा हूँ कि जो लोग प्रॉफिट में हैं वो इधर उधर हो जाएं। मैं बाइको की बात कर रहा हूँ, बाइको के बारे में डेली ये बात होती है कि जो प्रॉफिट में है, लॉस वालों की मैं बात नहीं कर रहा, प्रॉफिट वालों की बात कर रहा हूँ कि प्रॉफिट वाले इधर उधर हो जाएं, बाकी आप लोग खुद समझदार हैं। शुगर में फ़िलहाल कुछ नहीं है। सिंथेटिक में, टेलीकम्युनिकेशन में, हाँ टेलीकम्युनिकेशन में पीटीसीएल है मेरे पास और इसी को इंशाल्लाह मैं मज़ीद देखूंगा। बाकी कंपनियां जो हैं वो काफ़ी ऊपर निकल चुकी हैं, उसके बारे में अब देखें ना, ये नेटसोल है, ठीक है, आज इसमें से ये ग्यारह रुपये निकले हैं। अब ये ग्यारह जब ऐड होंगे तो फिर उसके बाद की बात होगी, ठीक है ना। तो मेरे पास ये नेटसोल नहीं है, ना ही मैंने ख़रीदा है, ना मेरा कोई ख़रीदने का इरादा। आगे चलें सर, ये छोटी छोटी सी ज़रा कमेंट्स होते हैं बस अपने अपने हवाले से ही, और बस मेरा ख्याल है और कुछ नहीं है। बैको शबैको में नहीं है। हाँ, अब ये देखिए कि ये इंशाल्लाह इसका मैं चार्ट भी डिस्कस करूंगा। बहुत सारे दोस्त कह रहे थे जी कि आपने पाकिस्तान इंटरनेशनल कंटेनर टर्मिनल को जो है वो डिस्कस करना छोड़ दिया। देखें, डिस्कस ना करने वाली ऐसी कोई बात नहीं है। दो सौ शेयर तो मैंने आज इसका फिर खरीदा है, ठीक है। तो बात यह है कि मैं खरीद रहा हूं अपने कैलकुलेशन पे, आपने करनी है अपनी कैलकुलेशन। तो मेरे हिसाब से ये लेवल इसका ठीक है, इंशाल्लाह ये पलटेगा। अगले महीने इसकी जो है वो आ रही है बोर्ड मीटिंग, तो होपफुली इंशाल्लाह सारा काम मामला ठीक हो जाएंगे। इसका चार्ट भी मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा एक दो दिन में डिस्कस करने की। उसके बाद उसके बाद और कुछ नहीं है जी, आगे चलते हैं। आगे जो था वो एक ये चीज़ थी कि ये वेव्स के हवाले से ये एक नोटिफिकेशन जो है वो stock market में आया है कि इन्होंने वेव्स वालों ने इन्फॉर्म किया है कि ये <clears throat> ख़रीदने जा रहे हैं हैवी इलेक्ट्रिकल, ये है heavy electrical complex government of Pakistan से, उसके ये तकरीबन छियानवे परसेंट शेयर जो है ये खरीदना जा रहे हैं। तो चूंकि ऑलरेडी जो है ये इलेक्ट्रिकल के में है, और अब ये अगर उसको भी खरीद लेते हैं तो फिर तो ये जॉइंट हो जाएंगे ना पाकिस्तान में, तो जिन बन जाएंगे। तो इसलिए इनके शेयर्स जो है आ, मेरे पास जितने भी हैं दो चार हज़ार, मैं इंशाल्लाह उसको कीप करूंगा और देखूंगा कि आने वाले दिनों में क्या हो सकता है इसके बारे में। तो ये एक अच्छी न्यूज़ है। वेव्स कंपनी वैसे भी स्ट्रॉन्ग है आ, क्योंकि फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, लोकल इन्वेस्टमेंट नहीं है, शायद आप दोस्तों को पता हो। वेव्स और सिंगर ये दोनों मिलके इन्होंने बनाया था और ये लोकल नहीं है, अब ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट है। कंपनी भी अच्छी है, स्ट्रॉन्ग भी है, और अब अगर ये भी ये ख़रीद लेते हैं तो फिर इंशाल्लाह आने वाले दिनों में इनके हालात ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। शायद अगर ये ख़रीदें तो फिर ये पहल से आगे निकल जाएं। बाकी मैं किसी किस्म की कोई बाइंग या सेलिंग का नहीं कह रहा। इसकी बाइंग करने के बारे में बात पहले हो चुकी थी, मैंने साढ़े अट्ठाईस की बात की थी, ये साढ़े सत्ताईस तक भी गया, तो बहरहाल मुझे साढ़े सत्ताईस पे नहीं मिला था। आगे चलते हैं जी, ये एक और न्यूज़ है आ, पाकिस्तान इंटरनेशनल कंटेनर के हवाले से। इसमें जो है, इसमें इन्होंने इन्फॉर्म किया है stock market को कि इनकी जो है वो बोर्ड मीटिंग होने जा रही है। आ, 24 फरवरी को, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह उसके बाद ये जैसे ही है, अब ये चूँकि अनाउंस हो चुकी है तो अब इसके हालात भी बेहतर हो जाएंगे और ये कुछ आगे, ये हर बार जब इनकी मीटिंग होती है तो उसके बाद ये कुछ ना कुछ डिविडेंड भी अनाउंस करते हैं। तो अब इसके अंदर जो है वो स्टेबिलिटी कुछ आ गई है, कुछ इंशाल्लाह आ जाएगी। मेरे पास हैं, मैं इंशाल्लाह इसके सारे शेयर जो है वो कीप करूंगा। अभी मेरे मैं पैनिक नहीं हूँ, मुझे कोई परेशानी है नहीं है। हालांकि मेरा जो पोर्टफोलियो है ये PICT के हवाले से वो थोड़ा लॉस में है, तो ये सिलसिले फिर चलते हैं। जब आप बिजनेस करते हैं तो फिर लॉस एंड प्रॉफिट चलता है। आगे चलें जी, तो एक चार्ट डिस्कस करना है और साथ में डिस्कस करनी है हमने कैंडल। तो कैंडल पहले फटाफट डिस्कस कर लें, फिर इंशाल्लाह जो है वो चार्ट डिस्कस करते हैं। देखते हैं कि KSE 100 में आज क्या हुआ और आगे जो है वो कैंडल हमें क्या कह रही है कि उसका क्या इरादा है, कुछ ऊपर जाने का इरादा है या कि नहीं। तो इसको पहले हम कन्वर्ट कर लें कैंडल में। अब देखें जो आज की कैंडल बनी है, अब मुझे लगता है कि शायद मार्केट जो है वो अपने आप को फिर उसी रुझान में लेकर जाने लगी है जहां पर ये पहले थी। अब देखें पहले जो इसका लेवल था वो एक ये था और एक जो था वो ये था, ठीक है। और यहाँ पर मार्केट जो है वो तकरीबन दो हफ्ते तक जो है वो साइडवेज रही है। अब जो मुझे लग रहा है, जो कि गुज़िश्ता दो दिन से मैं नोट कर रहा हूँ, दो दिन से मुराद दो वर्क टू वर्किंग डेज की बात हो रही है। अब मार्केट शायद इन दो लाइनों के दरमियान जो है वो अपने आप को कंसोलिडेट कर रही है। देखिए इसमें परेशानी वाली बात नहीं है, मुझे तो बहरहाल ये अच्छा लगता है कि देखिए मार्केट जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को कंसोलिडेट करती है, फिर थोड़ा सा ऊपर जाती है, फिर कंसोलिडेट करती है। ये बातें और ये मामलात इस वजह से हैं क्योंकि देखिए मार्केट 46 प्लस पे है, तो जब इतनी ऊपर मार्केट निकल जाए, ये मेरे ख्याल है सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार से चली थी जब ये मार्केट गिरी थी, तो अब उसमें इतना सारा इजाफा हो चुका है और एक कोई बड़ी करेक्शन भी नहीं आई। हालांकि मेरा ख्याल ये था कि 45 क्रॉस करने के बाद इसको हज़ार पंद्रह सौ की करेक्शन करनी चाहिए। अगर ये करेक्शन हो जाती तो शायद ये इस तरह की कंसोलिडेशन जो है ये हमको देखने को ना मिलती। अब ये चूंकि देखने को मिल रही है, इसका मतलब ये है कि मार्केट को पहले जो डिप लगानी चाहिए थी वो मार्केट ने नहीं लगाई। तो अब ये इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा करके ना ये मार्केट अपने आप को कंसोलिडेट कर रही है। तो बहरहाल मार्केट अच्छी है, ट्रेंड अभी पॉजिटिव है, नेगेटिव नहीं है, हालात ख़राब नहीं है मार्केट के। तो जिन दोस्तों के पास है वो कैलकुलेशन करके चलें, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करें। आज मैंने एक वीडियो भी अपलोड की थी यार, वो उसके हवाले से एक दोस्त थे, वो उन्होंने भी मुझसे सेशन लिया। तो काफ़ी दोस्त चूँकि मुझसे सेशन वगैरह ले रहे हैं, तो कुछ दोस्तों ने मुझसे ये भी पूछा कि जी आप ट्रेनिंग श्रेनिंग करवाते हैं। तो मैंने कहा यार ये तो मैंने बड़ा कम, कभी ज़्यादा इन्फॉर्म ही नहीं किया यूट्यूब के ऊपर।
तो बिल्कुल जी वन ऑन वन सेशन होते हैं, ये दोस्त अहबाब लेते हैं मुझसे वन ऑन वन सेशन। अगर किसी ने one on one session training करनी हो तो वो मुझसे राब्ता कर सकता है, तो उसकी एक मुनासिब सी फ़ीस है, तो वो इंशाल्लाह अगर कोई इंटरेस्टेड हो तो वो मुझसे राब्ता कर ले। व्हाट्सअप नंबर ले ले, भी अवेलेबल है और यूट्यूब पे भी आप कमेंट कर सकते हैं। आगे चलते हैं जी और हम देखते हैं वेव्स का चार्ट। आज जो है वो हम वेव्स का चार्ट डिस्कस करेंगे। ये मैंने थोड़ा सा लाइनें शाइनें इसकी लगाई हैं। अब ये देखिए इस वक्त जो है आज इसकी क्लोजिंग उनतीस रुपये पच्चीस पैसे पर है, ठीक है। अब इसको जो एक बड़ी रेजिस्टेंस का सामना है, ये मैं जरा इसको बड़ा कर लूं, ठीक है, हाँ, इसको जो बड़ी रेजिस्टेंस का सामना है वो ये वाली है, ठीक है, और यह है तीस रुपये चालीस पैसे वाली। और मुझे उम्मीद है कि आज ये जितनी अच्छी कैंडल बनी है और उसके साथ इसको एक न्यूज़ भी मिली है, तो मुझे उम्मीद है कि ये तीस रुपये चालीस पैसे को तोड़ देगा। और अगर ये टूट जाती है तो उसके बाद जो दूसरा लेवल हमें देखने को मिलेगा वो इकतीस रुपये पचहत्तर पैसे का होगा। और अगर वेव्स जो है इकहत्तर इकतीस रुपये पचहत्तर पैसे को तोड़ गया, so then the sky is the limit. तो मेरे पास है, मैं इसको कीप करूंगा। आप लोग भी ये देख लें यार, ये मैंने अपने पास हिसाब से लाइनें शाइनें लगाई होती हैं, तो अगर आपको भी कोई फ़ायदा हो जाए तो बड़ी अच्छी बात है। तो बस जी आज फिर छब्बीस सत्ताईस मिनट की वीडियो हो गई। तो ये छोटा सा चार्ट था आ, वेव्स के हवाले से। तो ये चूँकि हमने डिस्कस पहले ही कर लिया था, साढ़े सत्ताईस अट्ठा साढ़े अट्ठाईस पे बाई करने का मैंने किया भी था, तो उम्मीद है कि ये चार्ट भी आप लोगों को पसंद आएगा। आप लोग कमेंट वगैरह कर दिया करें, मैं इंशाल्लाह डेली एक चार्ट डिस्कस करने की पूरी कोशिश करूंगा। बस यार ये थोड़ा सा निकालना पड़ता है, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है। तो आ, बस आज के लिए सिर्फ इतना ही जी। तो आप लोग दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।